असलाम अलेकुम आज से हम बच्चों अपना स्टार्ट करने वाले हैं नेक्स टॉपिक और जिसको हम स्टडी सिर्फ इस मकसद के लिए करेंगे कि इस आई हुई प्रॉब्लम को हमने रिमूव करना है बिसिकली इस टॉपिक की कोई अप्लिकेशन नहीं है क्योंकि यह जो टॉपिक है यह एक ड्रॉबैक है और ड्रॉबैक है तो इसका मतलब यह हुआ कि कहीं किसी हमारी ऐसी अप्लिकेशन के अंदर कुछ ऐसा होने वाला है जो हम चाहते हैं कि ना हो तो हम इसको रेक्टिफाय करना चाहते हैं इसको हम अपनी applications में ना बनने देना चाहते हैं ताकि हमारे पास जो हम output चाहते हैं वो आ सके तो basically हम बात करने वाले हैं self induction के अब self induction से क्या मुराद है आपके सामने एक diagram है इस diagram पर पहले ज़रा नदर लगाते हैं और फिर समझते हैं कि basic मतलब क्या है हमारे पास self induction के और माल लेते हैं कि इस battery की current की वज़ा से जो यहां पर मेरे पास flow of current आ रहा है solid net के अंदर वो कुछ इस तरफ है तो मैंने वैसी generally दिखा दिये क्योंकि यह matter नहीं करता इस topic के अंदर to show the direction of the current actual direction पर बात करने की ज़रूरत नहीं है पहली चीज तो यहां आपको मैं बता दूँ कि इस तरह से diagram बना रखती है इस diagram के साथ हमारे पास basic self induction नहीं होती क्योंकि बचो यहां से जो current गुजर रहा है इस current की वज़ा से यहां पर एक magnetic field बनेगी और magnetic field की वज़ा से magnetic flux आएगा लेकिन magnetic flux तो आएगा लेकिन एक चीज आप भी देख रहे हैं कि magnetic flux का change नहीं आएगा क्योंकि change in magnetic flux तो तभी आएगा कि जब बचो हम अपने current को change करेंगे और magnetic field को change करेंगे तो ही ऐसा होगा अगर आप चाहते हो हैं कि actual में self-induction को देखा जाए तो यहां DC source की जगा हमें AC source लगाना को होता है लेकिन चले हम माल लेते हैं कि हमने DC source लगाया तो यहां हमें एक variable resistor भी लगाना होगा ताकि हम यहां से जाने वाले current को change कर सकें क्योंकि बचो जब current change होगा जो कि इस coil से flow कर रहा है गुजर रहा है current जब change होगा तो इससे बनने वाली magnetic field भी change होगी और जब magnetic field change होगी तो magnetic field definitely दोनों cross-section से गुजरेगी अपने cross-section से भी उस magnetic field का flow आ रहा है गुजर हो रहा है तो वो जो magnetic field और उसकी वरसे आने वाला जो change और magnetic flux होगा ये coil अपने ही अंदर अपने ही जात में एक induction करवाने जा रही है तो ऐसी induction को हम नाम देने वाले हैं self-induction तो फिर से इस बात को ज़रा बचों समझते हैं हमने एक source of current लगाया जैसे तैसे इसके current को change करवाया इस current की वज़ा से यहां इस solid light ने magnetic field बना ली जो magnetic field हम पहले भी कई chapters में देख चुके हैं माल लेते हैं कि यहां north है और यहां south है अगर तो यह constant magnetic field दोनों cross sections से coil की गुजरती रही तो magnetic flux का तो change zero रहेगा और आप जानते हैं कि change of magnetic flux अगर zero रहे तो फिर induction नहीं होती लेकिन क्योंकि यह problem हमें face करना पड़ती है तब जब हम किसी coil को किसी solid light को connect करते हैं with the alternating current with the AC source अब alternating current गुजर रहा है magnetic field हमारे पास जो बार-बार change हो रही क्योंकि crunch चेंज हो रहा है तो यहां magnetic field भी बचो क्या हो रही है यह बार-बार change हो रही है यह magnetic field है हर loop के cross section से गुजर रही है क्योंकि basically सिर्फ बाहर वाले faces को नहीं देखा जाता है हर coil का face देखा जा रहा है हर coil के जो loop बना हुआ है लग जिस तरह से यह मैं loop बनाता हूँ और यह magnetic field line यहां loops में से गुजर रही है और यह बार-बार change हो रही है कभी तीन, कभी दो, कभी एक, कभी दो, कभी तीन and so on बार-बार variation आ रही है हर एक loop से magnetic field change हो रही है तो हर loop का change of magnetic flux आ रहा है इसका मतलब हर loop के अंदर induction होने वाली है और हर loop अपने अंदर induced EMF और induced current लेकर आएगा और क्योंकि हमें पता है कि यह जो induction है यह हमेशा अपने साथ opposition लेके आती है तो यह जो current इसके अंदर बनने वाला है बच्चो यह current हमेशा हमारे given current से opposite होता है मानने कि यहां से यह current है कहीं downward जा रहा है तो यह वाले current हमारे पास है कहीं हम दिखा देते हैं कि upward जा रहा है यह दोनों ही current एक दूसरे से opposite होते हैं जस्त यह दिखाने के लिए क्योंकि यह जो आया हुआ induced emf induced current है हमारे input current को क्या करेगा oppose करेगा उसको रोकेगा अब थोड़ी देर के लिए जरा बात अपने जहन में लेकर आएं basically इससे हम आगे अपनी एक application बनाते है like 12 volt में ने दी और उसे बना मेरे पास नहीं 5 amperes current 5 amperes current की वरे से यहाँ पर मेरे पास आने वाला current था वो suppose कर लेते हैं कि 2 amperes current था यह आगया 2 amperes current यहाँ पर आगया मेरे पास given input था वो 5 amperes था अब यहाँ इन दोनों current ने दूसरों उतला कि यह oppose तो मेरे पास यहाँ पर net current बचने वाला है वो क्या होगा दोनों का difference होगा that will be 3 amperes तो जो performance जो output मुझे या जो induction दूसरी coil में मुझे 5 amperes current दे सकता था वो मुझे इन दोनों का difference नहीं दिलवा सकता मेरी जो induction किसी दूसरी coil में होने वाली थी 5 amperes current की वरा से अब वो इन दोनों की मोझूदगी में हर्गिस नहीं होने वाली तो मैं यह देख रहा हूँ यह आया हुआ current हमारे current को रोक रहा है इसके रुखने की वरा से क्या होगा induction जो दूसरी coil में होनी थी वो उतनी नहीं हो पाएगी क्योंकि current कम होगा आगे magnetic field कम generate होगी तो जो हमने दूसरी coil का इंसामने रखी होगी उसमें उतनी induction नहीं हो सकेगी तो basically यह वाला जो current है यह हमें नहीं चाहिए यह एक opposition है यह हमारे एक application का drawback है तो हम इसको निकालना चाहते हैं चाहते हैं कि हम इसको जैसे तैसे कम करें और इसको हम induced current नाम नहीं देंगे बलकि इसको हम नाम देंगे back emf या back current back emf या back current तो सबसे पहले तो यहां पर बच्चों हमने देखा कि जो induction है किसी भी coil की अपने self के अंदर induction in in its self due to the change of magnetic flux तो जब जब magnetic flux का change आएगा क्योंकि current को हम change कर रहे हैं बच्चों तो यहां से आने वाला जो induced current होगा वो हमारे इस current को रोकेगा और उसकी वज़ा से हमारे पास जो आगे हम induction करवाना चाहते थे useful induction वो हमें उतना output नहीं दिलवा सकेगा हमें उतना output नहीं मिलेगा अब यहां एक चीज हम देख रहे हैं और relation में एक बास समझ में आती हैं हमें यह जो self induction है हमारे पास कब ज़्यादा होगी कब कम होगी हम इसकी dependence देखना चाहते हैं ताकि हम इसको किसी तरह से कम कर सके minimize कर सकें तो जो हमारे पास flux है जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा हमारे पास यहां पर current भी आएगा ठीक हो गया? जितना ज्यादा हम flux लेके आएगे जितना change करवाएगे उतना current का भी change आएगा तो direct relation हमारे जहन में आता है साथ में एक चीज और भी मुझे समझ भी आता है कि अगर मैं number of turns ज्यादा कर देता हूँ तो भी मेरे पास आने वाला induced current भो बढ़ जागा वो कैसे ज़रा वो से देखाँ मान लिए कि बच्चों यहाँ पर मेरे पास सिर्फ 5 loop है 5 loop से मेरे पास induced EMF आया एक loop से आया 1 volt एक loop से आया 1 volt 5 loop है total EMF कितना हो गया 5 volt यही अगर मैं 5 की जगा यहाँ पर 100 ton कर देता हूँ हर ton से 1 1 volt मुझे मिल रहा है EMF तो 100 ton से अब कितना मिल जाएगा 100 volts अब एक बास ज़रा गोर्ज़े सुने कि 5 volt मुझे ज़्यादा current produce करके दे सकता है यह 100 volt ज़्यादा produce करके दे सकता है तो यहाँ एक बास समझ में और भी आ रही है कि अगर मैं number of turns ज़्यादा करता हूँ तो each turn जो आने वाले मेरे पास EMF होगा वो तो constant रिगा बढ़ कि number of turns बढ़ गए तो sum of total अगर मैं EMF निगालूँगा तो मुझे collective EMF ज़्यादा मिलेगा collective EMF ज़्यादा हुआ number of turns के बढ़ जाने की वरा से तो क्या होगा आने वाले current भी तो बढ़ेगा मुझे यहाँ पर induction ज़्यादा मिल जाएगी क्योंकि इसको कम कर देने से मेरे पास आने वाला जो magnetic flux और जो दुसरी coil से induction करवानी है वो भी phenomenon जो है वो minimize हो सकता है, कम हो सकता है तो इस coil में आने वाले self-induced current को या induction को कम करवाने का जो सबसे बहतरीन तरीका है या जो सबसे best way है वो ही है कि हम number of turns को क्या करेंगे इसके कम कर देंगे, minimize कर देंगे अगर मैं इस relation को open करूँ तो यह बनता है यहाँ self-induction का अगर मैं symbol लगाऊं constant that is known as self-inductance तो formula बनता है N5 equals to L I यह जो L है बच्चो यह हमारे पास है self-inductance जिसे हम यहाँ पर sign-up proportionality भी कहते हैं और यह खुद भी कुछ चीजों पर depend करता है कि nature of core कैसा है, nature of material कैसा है, coil के number of turns कैसे है material कैसा है, so on वो सारे यहाँ पर factors मौझूद हैं तो हम यहाँ पर क्या करते हैं बच्चों कि अगर हम faraday's law को use कर लेंगे मेरे पास पहला formula है using faraday's law faraday's law जो electromagnetic induction का बच्चों basic law हमने पढ़ा था faraday's law हम उस equation को use करेंगे और हम अगर उस equation का इस्तमाल करें तो हमारे पास equation आती है EMF की epsilon equals to n delta pi over delta t मैं इस equation में से delta को अगर बच्चों थोड़ी दर के लिए भायर निकाल लूँ तो ऐसा लिखा जा सकता है इसको delta equals to n phi over delta i मैं इस equation 1 को जो मैं इहां लिख कर आया हूँ इसको यहां इसकी जगा फुट कर सकता हूँ n phi n phi इसकी जगा लिख देते है using equation 1 अगर मैं equation 1 को use करूँ तो मेरे पास जो formula है वो यह रह जाएगा कुछ इस तरह से epsilon equals to delta li over delta t बच्चों पता है हमें कि delta का फटर होता है हमेशों किसी variable के साथ लगाए जाता है तो मैं इस formula को finally कुछ ऐसा लिखूँगा epsilon equals to l delta i over delta t तो यह तो हमारे बस बचों आ चुका है self induced EMF self induced EMF जिसकी वरे से हमें जिसे हम back EMF भी कह रहे हैं जिसकी वरे से हमें self induced current भी मिलता है यह back current मिलता है तो यह तो आगई इसकी expression जिसको अगर हम unit में लेकर जाएं तो इसकी unit हमारे पास निकलाती है voltage को लेकर चलती है वैसे इसकी unit भी निकलाएंगी यहां मैं देखना चाता हूँ कि यह self inductance है इसको कैसे deal किया जा सकता है यह किन-किन factors पर depend करता है यह इसका relation क्या है तो यहां कुछ चीज़ी हैं जो express की जा सकती है कुछ इस तरह से इसको अगर self inductance को मैं इस formula से फर्दर बच्चो express करूं तो self inductance को ऐसा लिखा जा सकता है L equals to epsilon equals to delta I over delta T इसका मतलब यह है कि यह self inductance है that is basically the ratio of the self induced EMF over the rate of change of self induced current ठीक होगे बच्चो इन दोनों की जो ratio ना हमारे पास inform करती है about the self inductance तो self inductance हमारे पास जहां पर जो sign of proportionality था जिसकी हमने dependence factors से भी बात की उसका यह relation आ गया कि जो ratio है हमारे पास कितना हमने self induced EMF करवाया और कितना हमारे पास rate of change of current आया उससे आने वाले जो value that will inform और tells us about the self inductance of any coil जो हमने यहां पर समाल की और यह vary करेगी कि जब हम material change करेंगे coil change करेंगे क्योंकि इसकी जो nature है वो हमेशा एक जैसी नहीं रहती है इसकी डिपेंड करती है जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बात की number of turns हो गए, nature हो गई, accord कैसा है area कितना है, so on, वो सारे factors पर डिपेंड करती है इसकी अगर SI unit हम लिखें तो क्योंकि Henry ने इसके बात की तो SI unit जो है वो इसकी Henry है जिसका symbol H है और अगर हम SI derived unit की बात करें तो voltage ampere inverse second या VSA inverse भी लिखा जाता है, तो ये दो इसकी units है तो यहाँ भी हमने, बचो यहाँ देखा यह जो हमारे पास opposition है negative sign ही हाँ पर express किया रहा सकता है क्योंकि हमने faradus law के अंदर negative sign कुश हो नहीं किया क्योंकि basically यह खुद ही एक negative factor है जिसको हम remove करना चाते हैं और सो negative लगाया जा सकता है कि इस factor को, इस self inductance को या self induction को हम चाते हैं कि हमारी जो applications है उन में से इसको निकाल दिया जाए और मैं यहाँ पर आप hint में थोड़ी सी बात कर देता हूँ कि कहां हमारे लिए problem की cause बनती है तो वो हमारे पस application है बचो mutual induction की जो कि हम आगे transformer का principle बना कर उसको use करते हैं तो वहाँ हमारे पस जब self induction होगी तो self induction से हमारा जो input current है वो कम होगा input current कम होगा तो हमारे पस जो main magnetic field है वो भी कम होगी और वो magnetic field कम होगी तो साथ पढ़ी वो जो दूसरी secondary coil होगी वहाँ से भी हमारे पस जो magnetic flux का change है वो कम होगा तो वहाँ दूसरी coil में क्योंकि हम induction करवाना चाहेंगे तो magnetic field के कम हो जाने की वरे से वहाँ induction कम होगी तो हमें वो output नहीं मिल सकेगा जो हम चाहते होंगे तो इसलिए आज हम उस topic को पढ़ने से पहले या transformer बनाने से पहले ये चाहते हैं कि हम back EMF को back current को या self induction को किसी तरह से minimize कर लें ताकि हमारी applications में आने वाले problems को हम खतम कर सके